नमस्कार, आज हम लोग लेकर लेकर आ रहे हैं political science का क्वेश्चन और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आप लोग इसको ध्यान से एक बार एक रीड कर लेंगे। तीस क्वेश्चन का जो सेट है बनाया गया है, जो आपका आने वाला परीक्षा है 2024। तो Success Rider से जुड़िए और इसका आंसर देखिए और आप लोग इसको ज़रूर याद कर लीजिए क्योंकि ये काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, जो कि आपका आगामी परीक्षा है political science का, उसके लिए। और ये रहा आपका पहला क्वेश्चन, शीत युद्ध कब समाप्त हुआ? शीत युद्ध कब समाप्त हुआ? तो आपको पता ही है, ऑप्शन दिया है उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ उनचालीस, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ पैंतालीस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यानवे। आप लोग ध्यान से पढ़ते चलिएगा और लिखते चलिएगा। उन्नीस सौ पैंतालीस में शुरू हुआ था और उन्नीस सौ इक्यानवे में ख़त्म हुआ। तो शीत युद्ध कब समाप्त हुआ? तो उन्नीस सौ इक्यानवे। दूसरा क्वेश्चन है, पहला गुटनिरपेक्ष सम्मेलन कहाँ हुआ था? हवाना, बेलग्रेड, नई दिल्ली, कोलंबो। तो बेलग्रेड में हुआ था उन्नीस सौ इकसठ में, ये आपको पता ही है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बेलग्रेड। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उन्नीस सौ इकसठ में बेलग्रेड में हुआ था, आपको पता ही है, मैंने बता ही दिया। और तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन क्या है? तीसरा क्वेश्चन होगा, आप लोग इसको अपना नोट डाउन करते चलेंगे। तीसरा प्रश्न है, किस देश ने नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध किया? किस देश ने नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध किया? तो फ्रांस, पश्चिमी जर्मनी, इटली, ब्रिटेन और फ्रांस ऑप्शन है, तो इसका आंसर सही हो जाएगा फ्रांस ने किया था। ठीक है, और नाटो का स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुआ था, आपको पता ही है। बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया? बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया? तो लेनिन, स्टालिन, चर्चिल और खुश्चेव। तो व्लादिमीर लेनिन ने किया था। आपको पता ही है कि उन्नीस सौ सत्रह में बोल्शेविक क्रांति हुई थी और इसका नेतृत्व व्लादिमीर लेनिन ने किया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। शॉक थेरेपी कब अपनाया गया? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। शॉक थेरेपी कब अपनाया गया? आपको ऑप्शन में बी जो है इसका सही होगा उन्नीस सौ नब्बे। मिखाइल गोर्बाचेव कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव कब बने? मिखाइल गोर्बाचेव जो सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति थे, वो कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव कब बने? तो आपको पता ही होगा उन्नीस सौ पचासी, जब वो प्रधान वहाँ के अंतिम राष्ट्रपति बने थे उन्नीस सौ पचासी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, अमेरिका के विश्व व्यापार केंद्र पर आक्रमण कब हुआ? ये प्रश्न दोस्तों हमेशा आते रहता है, तो इसको आप जरूर याद कर लीजिएगा। अमेरिका के विश्व व्यापार केंद्र पर कब आक्रमण हुआ? तो ग्यारह सितंबर 2001 को, ग्यारह सितंबर 2001 को। इसको नौ ग्यारह का घटना भी कहते हैं। ठीक है, नौ ग्यारह का घटना कहते हैं, इसको पता ही है। चलिए, और ग्यारह नवंबर दो हज़ार एक है, ये नहीं देखना है। अमेरिकी वर्चस्व का कारण क्या है, ये तो पढ़े ही हैं आप लोग। अमेरिकी वर्चस्व का कारण क्या है? सैन्य शक्ति, उसकी ढांचागत शक्ति, उसकी सांस्कृतिक शक्ति, इनमें से सभी। तो ये तीनों है, तो इसमें इसका आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। कंप्यूटर युद्ध किसे कहते हैं? प्रथम विश्व युद्ध नहीं होगा, भारत पाकिस्तान युद्ध नहीं होगा। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों प्रथम खाड़ी युद्ध। प्रथम खाड़ी युद्ध को कंप्यूटर युद्ध, वीडियो गेम वार, ये सब भी कहते रहते हैं। खुले द्वार की नीति को किसने अपनाया? जापान, चीन, अमेरिका और यूरोपीय संघ। तो चीन ने अपनाया था उन्नीस सौ अठहत्तर में, ठीक है, चीन ने अपनाया था उन्नीस सौ अठहत्तर में। अगला क्वेश्चन है, किस देश के अड़ंगा के कारण भारत परमाणु आपूर्ति समूह एनएसजी का सदस्य नहीं बन पाया? तो इसका सही आंसर आप देख सकते हैं, ऑप्शन चीन है, ब्रिटेन है, फ्रांस है और अमेरिका है। तो चीन हमेशा अड़ंगा लगाता है, चीन इसका सही आंसर हो जाएगा। आसियान के संस्थापक सदस्यों की संख्या क्या है? तो वर्तमान में सदस्य दस हैं और संस्थापक सदस्य कितने थे? पाँच थे। तो इसका ऑप्शन थ्री जो है वो सही होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्तमान सदस्यों की संख्या इसकी जो है वो दस है और फाउंडर मेंबर जो थे वो पाँच थे ASEAN. Where is the International Court of Justice situated? तो आ, आपको पता ही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आप लोगों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर भी कर लीजिएगा, ठीक है। आसियान की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी, अगर आप ये भी जानना चाहते हैं तो इसको भी देख लीजिए। और पाँच सदस्यों के साथ शुरू हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ अवस्थित है? जो इंटरनेशनल कोर्ट है उसका वो कहाँ पे है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ पे है? हेग, लंदन, पेरिस और न्यूयॉर्क। ये चार ऑप्शन आपके पास हैं, तो इसका सही जवाब हो जाएगा हेग। आगे बढ़ते हैं। एक ध्रुवीय विश्व में संयुक्त राष्ट्र संघ पर किस देश का सबसे अधिक प्रभाव है? ये आसान सा प्रश्न है। एक ध्रुवीय विश्व, नई विश्व व्यवस्था की शुरुआत जब हुई तो एक ध्रुवीय विश्व हो गया, तो संयुक्त राज्य अमेरिका इसका सही जवाब हो जाएगा। पर्यावरण सुरक्षा की सुरक्षा के लिए पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ हुआ था? पर्यावरण की सुरक्षा के लिए पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो रीडियो री डी जेनेरियो नहीं होगा, स्टॉकहोम हो जाएगा इसका, ठीक है। रियो डी जेनेरियो में तो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, तो स्टॉकहोम उन्नीस सौ बहत्तर इसका सही जवाब है। ग्रीन हाउस गैस से संबंधित क्या है? ग्रीन हाउस गैस किस चीज़ से संबंधित है? तो आपको पता ही है ग्लोबल वार्मिंग, तो वैश्विक ताप वृद्धि इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग से। चलिए क्वेश्चन अगला आते हैं सत्रह नंबर, वैश्वीकरण किस विचारधारा पर आधारित है? तो वैश्वीकरण साम्यवाद पे तो हो नहीं सकता है, समाजवाद पे भी नहीं हो सकता है, अराजकतावाद पे भी नहीं हो सकता, तो इसका सही जवाब हो जाएगा उदारवाद, ठीक है।
भारत के किस प्रधानमंत्री ने आर्थिक उदारीकरण को शुरू किया था? तो अटल बिहारी वाजपेयी नहीं होगा, वीपी नरसिंहा राव इसका सही जवाब होगा। चंद्रशेखर और मनमोहन सिंह भी नहीं होगा। तो वीपी नरसिंहा राव ने इस उदारीकरण की शुरुआत की थी, यानी कि जो भारत का है उन्नीस सौ इक्यानवे में इसका उदारीकरण का पॉलिसी लाया था। उस टाइम मनमोहन सिंह जी अर्थशास्त्री के रूप में कार्य कर रहे थे। तो वीपी नरसिंहा राव इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्र निर्माण की सबसे बड़ी समस्या क्या थी? तो आपको पढ़ा पता ही है कि राष्ट्र निर्माण की सबसे बड़ी समस्या क्या थी। तो देसी रियासत जो थे वो एक बड़ा समस्या थे, क्योंकि पाँच सौ बासठ देसी रियासत थे और पाँच सौ पैंसठ, पाँच सौ बासठ से पैंसठ माना जाता है, पाँच सौ बासठ मान लीजिए, जिसको एक साथ जोड़ना बड़ा मुश्किल काम था। हालांकि लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल को इसका श्रेय दिया जाता है, वो जोड़ लिए। किस ब्रिटिश योजना द्वारा भारत के विभाजन का प्रस्ताव दिया गया? तो भारत का विभाजन का प्रस्ताव क्रिप्स मिशन नहीं होगा, माउंटबेटन योजना, इसी में भारत और पाकिस्तान के विभाजन का प्रस्ताव दिया गया था, क्योंकि कैबिनेट मिशन योजना के तहत संविधान सभा का गठन हुआ था। तो माउंटबेटन योजना इसका सही जवाब हो जाएगा। भारत के किस राज्य में तेलुगु देशम पार्टी सक्रिय है? तो तेलुगु देशम पार्टी नाम से दिख रहा है कि वो तेलुगु शब्द है तो आंध्र प्रदेश हो जाएगा, क्योंकि पंजाब, गुजरात और महाराष्ट्र होगा नहीं। तो भाषा से ही पता चल जा रहा है कि ये आंध्र प्रदेश की पार्टी है, इसका सही जवाब हो जाएगा आंध्र प्रदेश, क्योंकि महाराष्ट्र में मराठी होता है, पंजाब में ज़्यादातर पंजाबी पार्टी होती है और गुजरात में तो आपको पता ही है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आंध्र प्रदेश। ठीक है, अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए तो ज़रूर कर लीजिएगा भाई, क्योंकि अभी तक जितने भी क्वेश्चन आए हैं आपके वो यूट्यूब के पढ़े हुए लोगों के लिए बहुत ही आसान रहे हैं और आगे भी रहेंगे। अच्छा, भारत में चुनाव कराने के लिए कौन उत्तरदायी है, ये क्वेश्चन पूछता है बार बार। तो चुनाव कौन करवाता है आपके लिए सबसे आसान है, तो भारत का चुनाव आयोग चुनाव कराने के लिए उत्तरदायी है, इसमें बाकी किसी की भूमिका बहुत ज़्यादा नहीं होती है। भारतीय जनता पार्टी का प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय जनता पार्टी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो अटल बिहारी वाजपेयी इसके प्रथम अध्यक्ष माने जाते हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न करते हैं। उन्नीस सौ अस्सी में जनता पार्टी की स्थापना हुई थी। समाजवादी नेता, अच्छा इसमें समाजवादी नेता के नाम नाम पूछा जा रहा है, नरेंद्र देव, राम मनोहर लोहिया, जयप्रकाश नारायण, ये सभी थे। इनका सभी इनमें आंसर हो जाएगा इसका, इनमें सभी। ठीक है, तो इसमें सभी, क्योंकि सभी समाजवादी नेता थे। मेक इन इंडिया का नारा किसने दिया? मेक इन इंडिया का नारा किसने दिया? नरेंद्र मोदी, राजीव गांधी, जवाहरलाल नेहरू, इनमें से कोई नहीं। तो नरेंद्र मोदी जी ने मेक इन इंडिया का नारा दिया था, जो वर्तमान में भारत के प्रधानमंत्री हैं। ठीक है, मेक इन इंडिया का नारा नेहरू जी ने दिया था। हाँ ठीक है, पच्चीस सितंबर दो हज़ार चौदह को। ठीक है, अगर डेट आता है तो आप लोग लिख लीजिएगा। उन्नीस सौ इकहत्तर के आम चुनाव में इंदिरा गांधी ने कौन सा नारा दिया? तो गरीबी हटाओ का नारा दिया था, आपको पता ही है। भ्रष्टाचार हटाओ नहीं होगा, बेरोजगारी हटाओ नहीं होगा, अंधविश्वास हटाओ नहीं होगा, गरीबी हटाओ इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जय जवान जय किसान जय विज्ञान, तो ये तो आपका अटल बिहारी वाजपेयी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी और सुभाष चंद्र बोस जी इसमें नहीं होंगे, तो अटल बिहारी वाजपेयी इसका सही जवाब है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्योंकि जय जवान और जय किसान का नारा तो आपको लाल बहादुर शास्त्री जी ने दिया था, और उसमें जय विज्ञान जो है अटल बिहारी वाजपेयी जी जो थे इसको जोड़े थे, तो इसका सही जवाब हो जाता है अटल बिहारी वाजपेयी जी। दोस्तों अभी तक सभी विषय के जो भी वीडियो डाले गए हैं उसी से प्रश्न पूछे गए हैं, और आप इसको ज़रूर पढ़िएगा, अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि किस पंचवर्षीय योजना में बड़े उद्योगों को प्राथमिकता दी गई? किस पंचवर्षीय योजना में बड़े उद्योगों को प्राथमिकता दी गई? तो पहली पंचवर्षीय योजना दोस्तों चली थी इक्यावन से छप्पन, छठी उन्नीस सौ अस्सी से पचासी और दूसरी छप्पन से इकसठ और तीसरी पांचवी है चौहत्तर से उनासी। तो दूसरी पंचवर्षीय योजना जो थी उसमें भारी उद्योगों को प्राथमिकता दी गई थी, क्योंकि पहली पंचवर्षीय योजना कृषि आधारित थी और सिंचाई पर आधारित थी। तो यहाँ पे भारी उद्योग जो थे वो दूसरी पंचवर्षीय योजना में दिए गए थे। नीति आयोग, दोस्तों यहाँ पे योजना आयोग और नीति आयोग दो प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो नीति आयोग की बात आएगी तो एक जनवरी 2015 में इसका गठन हुआ था। प्लानिंग कमीशन जो है नीति आयोग है, तो इसका जब पूछा जाएगा नीति आयोग से रिलेटेड तो इसका होता है एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्योंकि योजना आयोग का नाम बदल के नीति आयोग आदरणीय नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया था, और इसका जो अध्यक्ष होता है वो प्रधानमंत्री होता है, आपको पता ही है। देसी रियासतों के शासकों को दिए जाने वाला प्रिवी पर्स किस वर्ष समाप्त कर दिया गया था? तो प्रिवी पर्स तो इंदिरा गांधी जी ने समाप्त किया था, लेकिन यहाँ ऑप्शन दिया है उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर और उन्नीस सौ सत्तर। प्रिवी पर्स क्या था? तो एक तरह का पॉकेट मनी था जो दिया जाता था रियासतों को, तो इसका सही जवाब हो जाएगा उन्नीस सौ इकहत्तर। ठीक है, और ये तीस प्रश्न थे और आप लोग इसको पढ़े होंगे और समझे होंगे तो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा, और इसको वीडियो को शेयर करेंगे। ठीक है, और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए बने रहिए, लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।